Hey guys, what is up people? This is Abhishek, master teacher of Physics at Vedantu. कैसी चले बच्चों जिंदगी, कैसे हो मेरे शेरो शेरनियों, and welcome to a fantastic session. आज हम ब्रिज कोर्स करने वाले हैं class 9 Physics का। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि ब्रिज कोर्स क्या होता है। देखो, सिक्स ग्रेड में, सेवेंथ ग्रेड में, एट्थ ग्रेड में आपने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी हुई हैं जो ग्रेड 9 के सिलेबस में है और एग्जामिनेशन में भी आती है। थोड़ा सोच के देखो तो ग्रेड 9 में ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपने पहले पढ़ी हैं और आपको अब ना पढ़ना पड़े और फ्री में मार्क्स मिल जाए, समझ रहे हो। और ऐसे बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स भी हैं जो आपके ग्रेड 9 के कॉन्सेप्ट्स को और स्ट्रॉन्ग करेंगे। इन सारे कॉन्सेप्ट्स को आज हम समझने वाले हैं। मैं बताने वाला हूं कि वो कौन-कौन से topics हैं जो आपको ग्रेड 9 शुरू करने से पहले रिवाइज कर कर आनी चाहिए और रिवाइज कर कर ग्रेड 9 शुरू करनी चाहिए। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा, हम 10 सवाल करेंगे टेस्ट करने के लिए कि आपको ग्रेड 6, 7, 8 का कितना याद है और उसका जवाब आप लोग चैट में और कमेंट्स में स्पैम करके बताओगे। ठीक है बेटा, रेडी हो तो जोर से बोलो बल्ले बल्ले, शुरू करते हैं आज का सेशन। क्या कहते हो? ठीक है, तो make sure to hit the like button, share this video, subscribe to the channel जितने जल्दी हो सके, क्योंकि ग्रेड 9 के लिए पूरे साल का प्लान रेडी है और हम सेशन शुरू कर चुके हैं इस सेशन के साथ। तो I hope you guys are ready, bring it on people. <laughs> और अगर आप पहली बार मेरे सेशंस में आ रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि जब भी आप मेरे सेशन में आओ तो हाय बाय बोलने से पहले बल्ले बल्ले बोलकर शुरू करना। ठीक है बेटा, चलो फिर शुरू करते हैं। आ जाओ भाई, क्या है आपका पहला टॉपिक? पहला टॉपिक है bridge to grade 9 physics. और देखो आपके जो ग्रेड 9 थे उसमें ये 5 चैप्टर्स हैं। दिख रहा है आपको क्लियरली? कितने चैप्टर्स हैं भाई साहब? 5 चैप्टर्स हैं। एक है आपका motion, दूसरा है forces and laws of motion, तीसरा है ग्रेविटेशन एंड फ्लोटेशन। फ्लोटेशन हम लिखते हैं लेकिन लिखा हुआ सिर्फ ग्रेविटेशन आता है। चौथा है आपका वर्क एनर्जी एंड पावर, पांचवा है आपका sound, है ना। ये 5 मेजर चैप्टर्स हैं। अब जब इनके नाम पढ़ते हैं तो इसमें से बहुत सारी चीज़ें आपने सुनी हुई लगती है। जैसे sound तो सुना हुआ है, motion तो सुना हुआ है, force and laws of motion सुना हुआ है, ऐसे बहुत सारी चीज़ें आपने सुनी हुई हैं। इनफैक्ट आपने बहुत सारे topics पढ़े हुए हैं। तो एक एक करके और कौन कौन से topics हैं उनको समझते हैं और आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो पहला चैप्टर जो हम देखेंगे वो होगा motion चैप्टर। और motion चैप्टर से आपने क्या क्या पढ़ा हुआ है पहले और आपको नाइन्थ ग्रेड में एडिशनली क्या पढ़नी पड़ेगी बताऊंगा मैं। और पहले जो पढ़ा हुआ है कितने मार्क्स के इस साल आते हैं वो भी बताता हूं मैं आपको। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। तो पहला, आपने ग्रेड 6 में motion and measurement of distance पढ़ी हुई है, ये चैप्टर था आपके सिलेबस में, आपको याद होना चाहिए। और सबसे पहला जो टॉपिक था वो है मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट। ये आपको इस साल नहीं आता है, so don't worry. Measuring length and distance, distance is an important topic for this year, और लेंथ उसका यूनिट, ये सारी चीज़ें इस साल इंपॉर्टेंट है। ये बेसिक्स है, इससे सवाल नहीं आते हैं तो I will not get into that, but ये बेसिक्स है आपके motion चैप्टर के लिए, क्योंकि motion चैप्टर का पहला टॉपिक ही डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट है, तो ऑफ कोर्स पढ़ना पड़ेगा। Traditional ways of measuring lengths, ज़रूरी नहीं है। स्टैंडर्डाइजिंग लेंथ मेजरमेंट ज़रूरी नहीं है। Zero error correct way measurement of length ज़रूरी नहीं है। एरर्स इन पैरेलल मेजरमेंट ज़रूरी नहीं है। How to measure curved line थोड़ा बहुत ज़रूरी है, थोड़ा बहुत ज़्यादा नहीं। Length of a curved line भी थोड़ा बहुत ज़रूरी है, ज़्यादा नहीं। Types of motion is extremely important और टाइम का भी बेसिक्स इस साल है, ठीक है। तो ये सारी चीजें, तो अगर मैं आपसे, अगर आप तुमसे पूछोगे सर इसमें से कुछ नाइन्थ के एग्जामिनेशन में आएगा, जवाब ही नहीं, नहीं आएगा। लेकिन नाइन्थ का जो पहला चैप्टर है उसके बहुत सारे बेसिक्स यहाँ पे है, ठीक है। जैसे देखो नाइन्थ ग्रेड का motion चैप्टर में टॉपिक क्या क्या आता है आपका, distance and displacement, speed, velocity, average speed, average velocity, acceleration, ठीक है, distance time graph, velocity time graph, uniform circular motion, uniform motion, non uniform motion. ये वो topics है जो आपके सिलेबस में है इस साल नाइन्थ ग्रेड के, ठीक है। तो ये जब जब हम इन सारे topics को देखेंगे मैं आपको बताऊंगा कि ये इंपॉर्टेंट है, ये इतने मार्क्स के लिए आता है। तो जैसा मैंने जो बताया इनमें से कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं है जो आपको आता है एग्जामिनेशन में, लेकिन बेसिक्स है तो इंपॉर्टेंट है। जो मैंने क्रॉस कर दिया उसको आप चिंता मत करो। अब सर ये तो अगर हम नोट नहीं कर पाए तो क्या करेंगे, वीडियो को दोबारा देखो, नोट कर लेना, या तो ये जो पीडीएफ है ये मैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में जाइए और ज्वाइन कर लीजिए ताकि ऐसे सारे सेशंस के पीडीएफ आपको मिल जाए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई, motion एंड टाइम। तो जो जो मैं लिख रहा हूँ ना पीडीएफ में वो भी आपको मिल जाएगा, इसलिए फिर आपको मेहनत करने की जरूरत नहीं है। ग्रेड सेवन में motion एंड टाइम पढ़ा था, मेरे को लगता है कि इसमें तो बहुत सारी चीजें होंगी जो आपने पढ़ी होंगी। डिस्टेंस, हाँ भाई इंपॉर्टेंट है, दो मार्क का सवाल आता है आपको, डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट का डिफरेंस बताओ। Introduction to motion, units and their standardization, हाँ टाइप्स ऑफ motion दोबारा इसमें आ गया, ठीक है। जो हो गया रेक्टिलिनियर motion क्या होता है, circular motion, periodic oscillatory motion, ये सब बेसिक्स हैं। इनमें से सवाल आते हैं नहीं, ये आपको सेवन्थ ग्रेड में आ चुके हैं। अब टाइम एंड स्पीड, देखो स्पीड आ गया, स्पीड आ गया, स्पीड के ऊपर सवाल नहीं आते, लेकिन स्पीड बेसिक्स है जो आप पहले पढ़ोगे, लेकिन उसके ऊपर डायरेक्ट सवाल नहीं आते, एवरेज स्पीड के ऊपर आते हैं। तो ये मैं बोलूंगा दो मार्क का सवाल आप यहां से एक्सपेक्ट कर सकते हो। Uniform and non uniform motion ninth grade का one of the important topics है, ये भी दो मार्क्स के लिए आपको एग्जामिनेशन में आते हैं कि भाई डिफाइन करो यूनिफॉर्म motion क्या है, नॉन यूनिफॉर्म motion क्या होता है, ठीक है। उसके बाद मेजरमेंट यूनिट्स ऑफ टाइम नहीं आते, units of speed metre per second आपको पढ़नी पड़ेगी। स्पीडोमीटर ऑडोमीटर नहीं है। डिस्टेंस टाइम ग्राफ आपको इस साल भी है जो आपको दो मार्क्स के लिए आती है। डिस्टेंस टाइम ग्राफ क्या होता है, उसको कैसे बनाते हैं, यूनिफॉर्म motion के लिए डिस्टेंस टाइम ग्राफ कैसा होता है, नॉन यूनिफॉर्म motion के लिए डिस्टेंस टाइम ग्राफ कैसा होता है। चलिए चार्ट पर बताइए जल्दी सब लोग, distance time graph uniform motion के लिए कैसे दिखता है। स्पैम कर देना चाहिए सब लोग, सब लोग स्पैम कर दें कि भाई कैसे दिखता है जल्दी से, ठीक है। चलो अब ऐसे देखते हैं कि ग्रेड एट में आपने कुछ पढ़ा है क्या, नहीं। तो ग्रेड सिक्स और सेवन्थ में ही आपने motion के बारे में पढ़ा हुआ है, आठवीं कक्षा में आपने motion के बारे में नहीं पढ़ा है, और सातवीं कक्षा में तो आपने बहुत सारी चीजें पढ़ ली हैं जो नाइन्थ ग्रेड में आती हैं, ठीक है, बढ़िया। चलो अब इसके बाद सीधा हम आगे बढ़ते हैं forces and laws of motion में, जो एक बेहतरीन चैप्टर है। देखते हैं क्या क्या पढ़ा हुआ है आपने। सीधा ग्रेड एट, ग्रेड सिक्स और ग्रेड सेवन आपने कुछ नहीं पढ़ा है।
ग्रेड 8 में एक बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, फोर्स एंड प्रेशर। अब इसमें क्या पढ़ा हुआ है, मेरे को अब भी याद है जब मैं कंटेंट बनाया करता था, जब मैं ऐसे पीपीटीज बनाता था बच्चों को पढ़ाई के लिए, तब मैंने फोर्स एंड प्रेशर का चैप्टर बनाया हुआ है और इतना मज़ा आया था इस चैप्टर को बनाते के लिए ना, जो 8 ग्रेड में है। अगर आप वेदांतु से पढ़े हुए हो, वेदांतु के यू नो लाइव क्लासेस में, पेड क्लासेस में अगर आप पढ़े हुए हो, तो भाई साहब उसमें जो आपने देखा होगा कंटेंट फोर्स एंड प्रेशर का, वो मैंने ही बनाया था। तो सरियल है बहुत, मेरे को बनाए हुए हो चुके हैं मेरे ख्याल से 3-4 साल, बट मज़ा आ गया है ना। तो फोर्स, हाँ जी भाई, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि चैप्टर का पहला टॉपिक ही फोर्स है और इसके ऊपर सवाल आपको आते हैं कि what are the properties of forces, यानी कि फोर्स के इफेक्ट्स ऑफ फोर्सेस के ऊपर आते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 2 मार्क्स का, ठीक है। और फोर्स का फॉर्मूला ये सब तो इंपॉर्टेंट ही है, उसके बाद सेकंड लॉ ऑफ motion, ये सब में आपको फोर्स आते ही जाएगा। Types of force, contact and non contact आपको नहीं आता है 9th ग्रेड में। एप्लीकेशन ऑफ फोर्स नहीं आता है 9th ग्रेड में। स्टेट्स ऑफ motion, वही फोर्स वाली बात से आ जाती है, स्टेट्स ऑफ motion, ठीक है। तो आपने ज्यादा नहीं पढ़ा हुआ है फोर्स एंड लॉ, फोर्सेस के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ है, laws of motion के बारे में आपने नहीं पढ़ा हुआ है ना। तो laws of motion ये आपके लिए पूरा नया होने वाला है चैप्टर, तो रेडी रहिएगा, बहुत मजा आएगा, बहुत, ठीक है बेटा। चलो अब आगे बढ़ते हैं। बच्चों का मोस्टली ना force and laws of motion favourite chapter होता है क्योंकि इसमें न्यूटन laws of motion आते हैं, तो बच्चे न्यूटन न्यूटन बोल के बहुत खुश हो जाते हैं, तो आप भी बहुत खुश हो गए। अब बात करते हैं ग्रेविटेशन एंड फ्लोटेशन की। अगेन ग्रेड 6 और ग्रेड 7 में आपने कुछ नहीं पढ़ा हुआ है। ग्रेड 8 में जो फोर्स एंड प्रेशर चैप्टर है उसमें प्रेशर वाला जो पार्ट है उसमें बहुत सारी चीजें आती हैं। फोर्स वाले पार्ट में आप ग्रेविटेशनल फोर्स पढ़ते हो जो इस साल आपको 2 मार्क्स के लिए आता है। थ्रस्ट एंड प्रेशर का पढ़ते हो जिस जो इस साल आपको 2 मार्क्स के लिए आता है। थ्रस्ट का डेफिनेशन बताओ, प्रेशर का डेफिनेशन बताओ, इसके न्यूमेरिकल्स करके दिखाओ, इसके एप्लीकेशंस करके दिखाओ, ये सारी चीज़ें आपको आती हैं। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रेशर आता है, प्रेशर इन फ्लूइड्स आता है, अब थ्रस्ट क्या होती है ज़रूर आता है। तो ये सारे चीज़ें आपको 2 मार्क्स के लिए, 2 मार्क्स के लिए, 2 मार्क्स के लिए आती हैं, बिल्कुल आती हैं। एटमॉस्फेरिक प्रेशर आपको नहीं आता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको आती हैं ग्रेविटेशन एंड फ्लोटेशन चैप्टर में, फ्लोटेशन के पार्ट में ज़्यादा है ना। थ्रस्ट एंड प्रेशर के बाद पूरा एक नया चैप्टर होता है ग्रेविटेशन के अंदर, तो आधा चैप्टर आपने पढ़ा हुआ है ग्रेड में, बेसिक्स पढ़े हुए हैं, इसको रिवाइज करके ही आना। और आपका जो ग्रेविटेशन पार्ट है उसमें आपने सिर्फ ग्रेविटेशन फोर्स क्या होता है पढ़ा हुआ है और कुछ नहीं पढ़ा हुआ है, तो कोई बात नहीं, ये आता है। तो मैंने लिख दिया यहाँ पे कितने कितने मार्क्स के लिए आते हैं भाई। तो जब भी आप 9th ग्रेड में पढ़ने के लिए बैठो, आपको पता होना चाहिए कि मैं ग्रेड 6 का चैप्टर पलट के देखूंगा, ग्रेड 7 का चैप्टर पलट के देखूंगा, ग्रेड 8 का चैप्टर पलट के देखूंगा और अपने बेसिक्स स्ट्रॉन्ग करके पढ़ने जाऊंगा। क्योंकि अगर एक बच्चा बेसिक्स स्ट्रॉन्ग करके जाएगा पढ़ने में तो उसको जो भी टीचर पढ़ाएगा समझ जल्दी आ जाएगा, ठीक है।
चलो आगे, तो अब बात करते हैं वर्क एनर्जी एंड पावर की। सिंपल भाषा में छठवीं कक्षा में, सातवीं कक्षा में, आठवीं कक्षा में आपने वर्क एनर्जी एंड पावर नहीं पढ़ा हुआ है। So this chapter is going to be entirely new for you. पूरा का पूरा चैप्टर आपके लिए नया, रंगीन, एकदम मजा आएगा, ठीक है। तो there is nothing you have studied about this anything before, ठीक है। तो बेटा अब हम sound के बारे में देखेंगे और sound के इमीडिएटली बाद हम एक 10 सवालों का क्विज करेंगे और आपको चैट और कमेंट्स में स्पैम कर देना है। और अब तक मजा आ रहा है वीडियो में तो make sure hit the like button और फोड़ते जाओ। अब बात करते हैं sound चैप्टर की, और sound चैप्टर में भी छठवीं और सातवीं कक्षा में आपने sound से रिलेटेड कुछ नहीं पढ़ा हुआ है, आठवीं कक्षा आपने पढ़ा हुआ है sound clearly. Human ear and characteristics of sound, ये आपको नाइन्थ ग्रेड में 3 से 5 मार्क्स के लिए आती है। ह्यूमन ईयर के बारे में बताओ, पूरा डायग्राम आता है, स्ट्रक्चर आ जाता है, पार्ट्स एंड फंक्शन आ जाती है पूरा। म्यूजिक एंड नॉइस आपको 2 मार्क्स के लिए आता है, what is the difference between music and noise. Production and propagation of sound ही तो इस ये पूरा चैप्टर है। sound प्रोड्यूस कैसे होता है 2 मार्क्स, साउंड्स प्रोपोगेट कैसे होता है 2 मार्क्स, समझे? sound में और क्या topics होते हैं? सबसे पहले आप शुरू करोगे प्रोडक्शन, sound प्रोड्यूस कैसे होती है, फिर sound प्रोपोगेट कैसे होती है, sound आपके सॉलिड, लिक्विड और गैस में कैसे प्रोपोगेट होती है। उसके बाद आप पढ़ोगे आपका ये sound का रेंज क्या होता है, फिर आप पढ़ोगे reflection of sound which is basically your, uh, you know echo and reverberation. उसके बाद फिर आप जाओगे पढ़ने में human ear and the characteristics of sound. Human ear पिछले साल पूरा पूरा डिलीटेड था, आपको नहीं पढ़ना था ह्यूमन ईयर। इस साल का सिलेबस उठाकर आप देखना कि ह्यूमन ईयर इस साल में है कि नहीं, और वो आपका आज का होमवर्क है। मुझे आप सिलेबस देख के बताइए कि भाई ह्यूमन ईयर आपके सिलेबस में इस साल है कि नहीं। और सिलेबस कहाँ से मिलेगा? C B S E academics dot N I C dot in ये वेबसाइट है, जाइए देखिए बताइए मेरे को, ठीक है। चलो हम एक सेपरेट सेशन इसके ऊपर जरूर करेंगे कि भाई आपका सिलेबस बदला है कि नहीं बदला है, ठीक है बेटा। चलो बेटा आगे बढ़ते हैं। अब बारी आ चुकी है क्विज टाइम की, तो गेट रेडी। 10 सवाल दे दनादन में डालूंगा, मैं आपको सवाल दिखाऊंगा, 4 ऑप्शन आपके पास होंगे। सवाल पढ़ने के बाद मैं 5 से 1 तक गिनूंगा और उसमें पूरा स्पैम हो जाना चाहिए चैट्स में, और जो बच्चे इसको एज ए वीडियो देख रहे हैं कमेंट्स में स्पैम हो जाना चाहिए, ठीक है। चलो भाई पहला सवाल, a dash exerted by an object on another is a force. Push or pull, contact or non-contact force, pressure, magnitude. क्या एग्जर्ट करने से उसको हम एक फोर्स कहते हैं? 5, 4, 3, 2, 1।
स्वयं कर दिया। ऑफ कोर्स का जवाब पुश और पुल है, है ना। फोर्स का डेफिनेशन ही होता है पुश और pull exerted by an object on another is called as a force. और यही डेफिनेशन इस क्लास नाइन्थ में भी आपको दो मार्क्स के लिए आती है। तो भाई साहब किस्मत ही किस्मत है आपकी। जिन बच्चों ने सही जवाब दिया आपको याद है चीज़ें काफ़ी अच्छी बात, जिनको याद नहीं है वही टॉपिक्स रिवाइज जरूर करना। आपको फोर्स याद नहीं तो रिवाइज करना ताकि नाइन्थ ग्रेड में आसानी हो। अब आगे बढ़ते हैं। The number of vibrations made by a vibrating body in one second is, oh my god, five, four, three, two, one, and the correct answer for this question is frequency. Frequency बहुत सारे नाइन्थ ग्रेड वाले बच्चों को पता ही नहीं होता क्या है, लेकिन आपने पढ़ा हुआ है आठवीं कक्षा में, सोच कर देखो आप। बहुत सारे बच्चे फ्रीक्वेंसी पता नहीं है जो आपने एक साल पहले पढ़ा हुआ है, भाई कैसे भूल जाते हो? और भूल भी गए तो रिवाइज करके आना। मेरे को बच्चे बोलते हैं सर फ्रीक्वेंसी तो हम पहली बार सुन रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो ये पढ़कर आना है आपको। Frequency is a previous year question, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। तो फ्रीक्वेंसी का जो सवाल है वो भी आपको दो मार्क्स से आता है, उसके ऊपर न्यूमेरिकल्स आते हैं फ्रीक्वेंसी के फॉर्मूला के ऊपर, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। An example of rectilinear motion is apple falling from a tree, motion of a car on road, a spinning top, both A and B. Again a standard ninth grade question. ये जो है, ये जो भी मैं सवाल पूछ रहा हूं आपसे, ये सारे सिक्स टू एट ग्रेड के सवाल ही हैं और ये डिट्टो नाइन्थ ग्रेड में आते हैं आपको। वही सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूं। एग्जाम्पल ऑफ रेक्टिलीनियर motion क्या है? पांच, चार, तीन, दो, एक। वक्त होता है खत्म। अब बात करते हैं कि भाई क्या है। ऑफ कोर्स पहला ऑप्शन और दूसरा ऑप्शन सही है। Apple falling from a tree, आप एप्पल जब गिरता है पेड़ से सीधा गिरता है। रेक्टिलिनियर motion क्या होता है? रेक्टिलिनियर motion का मतलब होता है रेक्टिलीनियर, लीनियर मतलब स्ट्रेट, है ना। तो रेक्टिलिनियर motion मतलब है जो भाई जो motion जिसमें बंदा या ऑब्जेक्ट स्ट्रेट भाग रहा हो, स्ट्रेट जा रहा हो, ठीक है। तो apple falling from a tree और motion of a car on the road, they are all straight line motions, correct. So both A and B is correct answer. Spinning top घूमता है तो सर्कुलर motion हो जाती है, करेक्ट। चलो अब चौथा, the invention of which of the following has made a great change in modes of transport? Wheel, steam engine, fire, taming animals. अब देखो यार ये आपके नाइन्थ में नहीं आता है, ये सीधा सिक्स टू एट का ये सवाल है, लेकिन देखते हैं कितने बच्चों को याद है, ठीक है। Invention of what made a great change in modes of transport? Five, four, three, two, one. वक्त होता है खत्म and I hope you guys have spammed it. The answer is of course a wheel. बहुत सारे बच्चे शायद स्टीम इंजन भी सोच रहे होंगे, है ना, लेकिन स्टीम इंजन से पहले चक्का आया था, चक्का जो घूमता है ऐसे, है ना। <laughs> चक्का नहीं घूमेगा तो गाड़ी कैसे आगे जाएगी भाई, है ना। <laughs> तो ये सबसे बड़ा इन्वेंशन था मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में, क्योंकि, अ, अ, अगर आपने वो कार्टून देखा होगा, वो स्टोन एज वाला कार्टून एक चलता है ना, अ, कुछ तो है मेरे को नाम याद नहीं है, उसमें लोग गाड़ी में बैठते हैं लेकिन पैर नीचे डालकर पैर से आ-, च-, गाड़ी चलाते हैं। <laughs> तो basically you get my point, isn't it? तो yes, yes, wheels are very important. Cycle ही देख लो, व्हील्स वेरी इंपॉर्टेंट। साइकिल नहीं होती तो बहुत सारे लोग, बहुत सारे बच्चे स्कूल नहीं जा पाते क्योंकि इतनी डिस्टेंस ट्रैवल करनी पड़ती है। व्हील्स ने आपका काम आसान बना दिया, करेक्ट। चलो आगे बढ़ते हैं। The length of the outstretched arms is called finger, cubit, fathom, pace. Length of the outstretched arms, ये जो लेंथ है वो कितनी है बताइए, कितनी है भाई? <laughs> The answer to that question is a fathom. Congratulations people, ये नाइन्थ ग्रेड में नहीं आती है, so don't worry about it, but याद रखना आ सकती है। <laughs> नहीं, मजाक कर रहा हूँ, नहीं आती है। During dry weather, while combing hair, sometimes we experience hair flying apart. The force responsible for this is, पता है ना, मतलब जैसे, अ, ड्राई वेदर मतलब जब विंटर होती है, है ना, जब ठंडी होती है तो जब कंघी करते हैं तो कंघी से बाल बाल चिपक जाती है, या तो आप कंघी के पास रखते हैं तो बाल चिपकने लग जाती है। अभी हाल ही में जो बच्चे बैंगलोर में रहते हैं या कर्नाटका में रहते हैं, आप लोगों ने एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ नोटिस की होगी, अगर आपने नहीं की है, आ, तो भाई हो क्या रहा था, जब ये ठंडा का मौसम था, सब जगह शॉक लग रहा है, किसी भी चीज़ को आप छू रहे हो तो शॉक लग रहा है, हाथ मिला रहे हो शॉक लग रहा है, पास पास चल रहे हो और बॉडी टच हो गई तो शॉक लग रहा है, किसी मेटल चीज़ को छू रहे हो तो शॉक लग रहा है, स्विचेस को छू रहे हो तो शॉक लग रहा है। लोग देख रहे हैं कि भाई घर में कोई इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉब्लम तो नहीं है, लेकिन ये न्यूज़ में भी आ गया था, ट्विटर में भी आ गया था, सब जगह आ गया था। कितने लोगों ने एक्सपीरियंस किया था वो मेरे को बताना कमेंट्स में, ठीक है। तो हाँ, तो वो होता है लिंक किस वजह से होता है? The answer for this question is electrostatic force, है ना, ये आपने पढ़ा हुआ है। ये एक, अ, नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है, कॉन्टैक्ट में ना होने के बावजूद भी आपको इलेक्ट्रिक शॉक लग सकती है, जैसे लाइटनिंग, बिजली लगती है ना। <laughs> ठीक है, चलो बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। A brick is kept in three different ways on a table as shown in figure given below. The pressure exerted by the brick on the table will be. Uh, okay, आप देख लो, ये सेम सवाल आपको नाइन्थ ग्रेड में भी आती है, एग्जैक्टली सेम सवाल। तो मेरे ख्याल से सवाल यहाँ पे ये होना चाहिए कि pressure exerted by the brick on the table will be maximum किसमें या मिनिमम किसमें, है ना, किसमें ये मैक्सिमम होगी या मिनिमम होगी, सवाल ये होना चाहिए, क्योंकि सब में प्रेशर तो जरूर होगा। तो चलो मैक्सिमम वाला खेल लेते हैं, ठीक है। सवाल है क्या इसमें? हाँ, ऑप्शंस हैं यहाँ पे, सॉरी, ठीक है। तो आप डायग्राम्स देख लो, ए देखो ऐसे रखा गया है, बी ऐसे रखा गया है, और तो और सी ऐसे। तो बी वाले पार्ट का जो बॉटम है वो ये वाला पार्ट, ठीक है। तो सवाल है कि maximum in position A, position A में प्रेशर सबसे मैक्सिमम होगा, कैसे? प्रेशर का फॉर्मूला होता है फोर्स अपॉन एरिया, करेक्ट है? तो जहां तो सब जगह फोर्स तो सेम लग रहा है क्योंकि भाई सब जगह पर जो ब्रिक है उसका वेट तो सेम है, तो फोर्स यहाँ पे सेम लगा रहा है आपका ब्रिक। मैं खड़ा हुआ हूँ, मैं लेटा हुआ हूँ, मैं कैसे, मेरा वेट तो सेम रहेगा, तो जितना मैं फोर्स मैं जमीन पे लगा रहा हूँ वो सेम है, करेक्ट। लेकिन बदल क्या रहा है, एरिया बदल रहा है। पहले इतना सा एरिया है, करेक्ट, तो एरिया क्योंकि कम है तो प्रेशर यहाँ पे ज्यादा होगा, क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, डिनोमिनेटर पे है, pressure is inversely proportional to area पे क्लियरली दिख रहा है, करेक्ट है। तो मैक्सिमम सबसे ज्यादा यहाँ पे होना चाहिए। देखते हैं इस वाले में आप देखोगे तो भाई इतना बड़ा एरिया है जो जमीन पे लगा हुआ है, तो एरिया इतना ज्यादा है तो प्रेशर कम होगी। और वैसे ही यहाँ पे अगर मैं देखूंगा तो इतना ज्यादा एरिया है जो जमीन पे लगा हुआ है, तो एरिया क्योंकि इतना ज्यादा है प्रेशर कम होगा। इसका एक सिंपल एग्जाम्पल ये होता है, जैसे अगर आप कोई, आ, यू नो, अगर आपने बेड पर, बेड पर खड़े हो, बेड पर खड़े हो तो आपको दिखेगा कि भाई बेड ऐसे गड्ढा हो जाता है, बेड के ऊपर, मैट्रेस के ऊपर खड़े हो जाते हैं तो आपका मैट्रेस गड्ढा हो जाता है, ऐसे होल बन जाती है। लेकिन लेटोगे तो लेटोगे तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, बेड वैसे का वैसे फ्लैट रहता है। एक और एग्जाम्पल अगर आप लोगे तो सिंपल सी बात है, अगर आप बीचेस में जाते हो, है ना, समुद्र किनारे जाते हो, तो आ, अगर आप उस सैंड पर लेट जाओ बड़ा सुकून मिलता है, गड्ढा वड्ढा नहीं बनता बराबर। लेकिन जब आप चलने लगते हो तो भाई वो टक टक पैर अंदर घुसने लग जाते हैं, है कि नहीं? तो जहां पर आपका एरिया कम होता है वहां पर प्रेशर ज्यादा होता है, इसलिए आप अंदर चले जाते हो। और जहां पर आपका एरिया ज्यादा होता है वहां प्रेशर कम होता है, प्रेशर कम लगाते हो आप, इसलिए वो आप ऊपर आराम से लेट पाते हो, ठीक है। तो ये हो गया इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू एरिया। बात समझ में आ गई? एक और सिंपल एग्जाम्पल, ये आपका पेन है, आपके हाथ में पेन है, तो इसको आप ध्यान से देखना। पेन को अगर मैं इस नोकीली बाग से यहां पर ऐसे नोचूं, चुभा थोड़ा सा, अब सेम फोर्स से मैं, अब सेम फोर्स से अगर मैंने उल्टा करके लगाया, कुछ नहीं होता। क्यों? क्योंकि ये नुकीला था, एरिया कम थी, ज्यादा लगा, प्रेशर ज्यादा है। ये फ्लैट था तो कम लगा, प्रेशर कम है, करेक्ट। चलो ये याद रखना भाई, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स मैं आपको दे सकता हूँ, ठीक है। तो बेसिकली मैक्सिमम पोजीशन ए जवाब बिल्कुल सही है, मैक्सिमम पोजीशन बी नहीं, मैक्सिमम पोजीशन सी नहीं, इक्वल इन ऑल केसेस डेफिनेटली नहीं, तो आपका pressure maximum in position A ही है, ठीक है। चलो, A container is filled with water as shown in the given figure. Which of the following statement is correct about pressure of water? बताइए भाई, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, जल्दी बताइए। ए, बी और सी में से प्रेशर सबसे ज्यादा कहां पर होगा? बताइए, ए, बी और सी में कि सब जगह सेम होगा? बता दिया। अब देखो, ये पढ़ा हुआ है हमने बचपन में कि pressure is also directly proportional to the height. जितना ज्यादा हाइट होगा उतना ज्यादा प्रेशर होगा। इसलिए बड़े-बड़े डैम जो इतने हाइट वाले हैं, वहां से जब पानी बहकर आती है तो भाई साहब इतने फोर्स से आती है। इतने बड़े-बड़े वाटरफॉल के ऊपर से जब पानी गिरती है तो भाई साहब जमीन पर गिरकर पत्थरें टूट जाती हैं।
नल का पानी नीचे करे तो कुछ नहीं होता है। <laughs> समझ गए ना बात, समझ गए? बस यही तो कहना था आपको। ऐसे भी देख लो, आपने नल का पानी खोला, नीचे बाल्टी रखी हुई है, आवाज भयंकर नहीं आती, भयंकर आवाज आती है, फोर्स इतना होता है। लेकिन जैसे जैसे पानी भरते जाता है, पानी भरते जाता है, पानी भरते जाता है, आवाज कम होती जाती है, फोर्स कम होते जाता है। <laughs> हाँ, तो ये सिंपल सिंपल एग्जांपल से मैं देते रहूंगा, डरो मत, ठीक है। तो ए पे सबसे ज्यादा प्रेशर होगा, बी पे उसके बाद, फिर सी पे उसके बाद, है ना। चलो ठीक है, तो pressure at A greater than B greater than C, option A सही जवाब होना चाहिए है। Pressure at A less than A less than B. ओ मैंने उल्टा पकड़ लिया इसको, हाँ सॉरी। <laughs> हाइट नीचे से नहीं, हाइट ऊपर से नापना है हमको, हाइट हमें ऊपर से नापना है, नीचे से नहीं। ये गलती मैंने भी कर लिया, तो आप नहीं करना, ठीक है। जितने हाइट से वो, हाँ ये इसी वजह से जो डैम का पानी, डैम का डैम बनता है, डैम का जो नल होता है, वो जो पाइप जो खुलती है वो नीचे होती है, ऊपर नहीं होती। ऊपर प्रेशर कम रहेगा, नीचे प्रेशर ज्यादा रहेगा। इसका सिंपल एग्जांपल ये भी होता है, जब आप स्विमिंग पूल में जाते हो और स्विमिंग पूल में जैसे आप नीचे चले जाते हो, कान बंद हो जाते हैं आपके, क्योंकि पानी का प्रेशर इतना ज्यादा होता है, करेक्ट। तो हाइट ऊपर से नापनी होती है, तो जितना हाइट आपका है वही, तो बात सेम है यहाँ पे, प्रेशर is proportional to height, जितना डेप्थ है आपका उतना ज्यादा आपके ऊपर प्रेशर होगा, ठीक है। अब बात करते हैं आखिरी, डी भी हो गया। अब हाँ, two objects repel each other, this repulsion could be due to, ये रिपल क्यों कर रहे हैं? Friction force only, electrostatic force only, magnetic force only, either a magnetic और एन इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। इनमें से किस वजह से वो एक दूसरे को रिपल कर रहे हैं? रिपल मतलब धक्का मार रहे हैं, नजदीक अट्रैक्ट नहीं हो रहे, रिपल हो रहे हैं। पांच, चार, तीन, दो, एक, और जवाब है इसका two objects repel each other, this repulsion could be due to frictional force, electrostatic, magnetic, either magnetic और इलेक्ट्रोस्टैटिक। जवाब दोनों है, ईदर मैग्नेटिक और रिपल्सिव, क्योंकि एक पॉजिटिव चार्ज एक नेगेटिव चार्ज को अट्रैक्ट करता है, positive charge positive charge repel करती है, नेगेटिव नेगेटिव चार्ज रिपल करती है, है ना। पढ़ा हुआ है आपने, दो इलेक्ट्रॉन्स रिपल करेंगे दूसरे को, दो प्रोटॉन्स एक दूसरे को रिपल करेंगे, पढ़ा हुआ है आपने, है ना, बहुत बार। अब वैसे मैग्नेटिक फोर्स भी होती है, जैसे north pole north pole repel करती है, south pole south pole repel करती है, पता है आपको। तो दोनों मैग्नेटिक और इलेक्ट्रोस्टैटिक हो सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। आखिरी सवाल आज का, मजा आ गया भाई। मैंने आपको दो होमवर्क दिए हुए हैं, वीडियो में जाकर देखना कि सर ने क्या होमवर्क दिया, तो उसका जवाब मेरे कमेंट्स में चाहिए। और अगर आपने अभी तक भाई वीडियो को लाइक नहीं किया तो क्या कर रहे हो? Hit the like button right now, subscribe to this channel if in case you haven't yet, and share this video to all your friends right away through the Telegram and school groups you have और friend groups you have. ठीक है, अभी के अभी भाई। आखिरी सवाल में करने से पहले मैं आपको एक सिंपल सी बात बताना चाहता हूँ कि क्लास नाइन्थ वालों के लिए हमने क्या कुछ कर दिया है। तो मैं चाहता हूँ कि आप सबसे पहले तो भाई हमारे इस प्यारे से चैनल पर जाइए, है ना। आपको दिख रहा होगा बहुत बहुत सारे सेशंस आपके लिए शेड्यूल्ड हैं। यहाँ पर ग्रेड नाइन्थ का सेशन हर दिन रात को 9 बजे हो रहा है, तो आप आइएगा। 9 बजे भी हो रहा है, 7 बजे भी हो रहा है। जैसे ये आपका जो सेशन है स्टूडेंट प्रीमियर लीग जो हमारा चल रहा है महा रिवीजन सिक्स टू एट का, उसमें ग्रेड क्लास 9 एंड 10 दोनों के लिए ये, और हर दिन रात को 9 बजे आपके ग्रेड 9 के सेशंस हो ही रहे हैं। और उसके अलावा बहुत सारे ऐसे सेशन चल रहे हैं, जैसे आज जैसे आप देखोगे 7 बजे का भी सेशन हमने लगा हुआ है, तो ऐसे बहुत सारे सेशन चल रहे हैं। आपको करना क्या, आपको सिर्फ सिंपल भाई जाना है। जैसे मान लो इस सेशन में मैं गया, ठीक है, इस सेशन में गया और जाके मैंने क्या कर दिया भाई, नोटिफिकेशन ऑन कर दिया यहाँ पे, ठीक है, बस हिट लाइक बटन हिट किया, कर दिया और बस आगे बढ़ जाने का, ठीक है, समझ गए। चलो यहाँ पे नोटिफिकेशन आएगा, वहां पे नोटिफिकेशन ऑन करना है आपको, कुछ नहीं करना। चलो अब वापस आ जाते हैं, ठीक है बेटा, कर लिया। चलो, the distance time graph of an object under uniform motion is, अरे यही तो मैंने होमवर्क दिया था, तो चलो ठीक है, मैं नहीं बता रहा आपको इसका जवाब, मैं नहीं बता रहा क्योंकि यही मैंने आपको एग्जैक्टली होमवर्क दिया था आज के लिए, तो ये आपको बताना है कमेंट से मुझे, ठीक है, बताना जरूर, मैं आपके, अ, कमेंट्स का जरूर जरूर इंतजार करूंगा। इस पीडीएफ को अगर आपको चाहिए तो फ्री में आपको मिल जाएगी, telegram channel में आपको सब्सक्राइब कर लेना, telegram channel का डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए क्लिक करिए, ओपन करिए और मजे करिए। तो भाई मैं तो बहुत उत्सुक हूँ आप लोगों से मिलने के लिए हमारे लाइव सेशंस में, आइएगा जरूर, सबको आना है भाई, ठीक है। तो मिलते हैं सेशन तो बेटा, until then this is Abhishek signing off. Enjoy your life, stay home, stay safe and stay strong. I'll catch you guys in the next one. Peace people.